न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। आज सुप्रीम कोर्ट में भारतीय जनता पार्टी के लिए दोहरी शर्म का दिन था। अगर BJP से मानने को राजी हो तो। इन दो शब्दों पर गौर कीजिए, Bilkis Bano और पेगासस। इन दोनों मामलों में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और आप जानते हैं पेगासस में क्या बात सामने उभर कर आई। पेगासस में बात सामने उभर कर आई कि केंद्र सरकार इस मुद्दे पर सहयोग नहीं दे रही है और 29 फोनों की जो जांच हुई उनमें से 5 में मैलवेयर मिले हैं, मगर यह पुख्ता तौर पर नहीं कहा जा सकता कि उसमें पेगासस है ही। और दूसरी बात, Bilkis Bano मामले में Gujarat सरकार को नोटिस जारी किया गया है। जैसे कि आप जानते हैं कि Gujarat सरकार ने Bilkis Bano के 11 गुनाहगारों को रिहा कर दिया है बेल पर और अपने एकाधिकार का इस्तेमाल करके। मगर सबसे पहले मैं पेगासस मामले की चर्चा करना चाहूंगा। आप जानते हैं आज chief justice of India Ramana साहब ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट की रविंद्रन समिति है उसने अपनी पड़ताल में पाया, या उसका यह कहना है कि केंद्र सरकार इस मुद्दे पर सहयोग नहीं दे रही। दो चीजें सामने उभर कर आती हैं। पहली चीज, हम भारत में हैं जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कह रहे हैं कि दुनिया का जो सबसे बड़ा लोकतंत्र है वहां की जो सरकार है, सुप्रीम कोर्ट ने जिस समिति का की नियुक्ति की है उस समिति में उस देश की सरकार जो है सहयोग नहीं दे रही है। कायदे से chief justice of India Ramana साहब को केंद्र सरकार को फटकार लगानी चाहिए थी, मगर सिर्फ इस एक पंक्ति का उन्होंने सहारा लिया, उसके आगे उन्होंने कुछ नहीं कहा। मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, हम लोकतंत्र है ना, हम बनाना रिपब्लिक नहीं है। दुनिया भर में जहां जहां पेगासस के खिलाफ समितियां गठित हुई, वहां की सरकारों ने उन समितियों का साथ दिया, पूरा सहयोग दिया, मगर भारत के अंदर सरकार इसमें सहयोग ही नहीं दे रही है। यह तो कल्पना से भी विचित्र है ना, क्योंकि पेगासस मामले में क्या हो रहा था, चाहे पत्रकार हो, चाहे सामाजिक कार्यकर्ता हो, चाहे सेक्सुअल हैरेसमेंट के जो विक्टिम्स हों, पीड़ित हों, चाहे विपक्ष के नेता हों, उनकी बगैर रजामंदी के उनके फोन में पेगासस जो है वो लगाया गया, उनकी जासूसी की गई, आरोप यह था। अब इस मामले में सरकार को सहयोग देना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट की समिति कहती है, रविंद्रन समिति कहती है कि मोदी सरकार हमें सहयोग ही नहीं दे रही है।
मैं मोदी सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या यह अहंकार है? क्या यह दर्शाता है कि आपके मन में सुप्रीम कोर्ट के लिए भी कोई इज्जत नहीं है? अगर एक पॉलिटिकल पार्टी ये करे तो बात समझ आती है, आप एक सरकार हैं, आप इस देश का संवैधानिक ढांचे का हिस्सा हैं और आप सुप्रीम कोर्ट की समिति का साथ नहीं दे रहे हैं। ऐसा अहंकार, ऐसा हट, ऐसी दबंगई। और इनका पालतू मीडिया क्या कह रहा है? इनका पालतू मीडिया कह रहा है कि देखो सुप्रीम कोर्ट की समिति ने कह दिया कि कोई पेगासस वगैरह नहीं मिला है, कृपया आदेश दोबारा पढ़ लें। आदेश में साफ तौर पर कहा गया है कि जिन 29 फोन्स की जांच हुई उनमें 5 में मैलवेयर मिले हैं और यह पुख्ता तौर पर नहीं कहा जा सकता कि वो पेगासस है। कंक्लूसिव प्रूफ नहीं है कि वो पेगासस है। उन्होंने इस बात को खारिज नहीं कर दिया कि वो पेगासस है, मगर प्रूफ नहीं है इस बात का, निर्णायक सबूत नहीं है इस बात का। मगर सबसे बड़ी बात, जिस खबर को हेडलाइन नंबर 1 होना चाहिए था, वो ये कि ये सरकार समर्थन नहीं दे रही है, ये सरकार साथ नहीं दे रही है। और ऐसा नहीं है कि congress ने या वामपंथियों ने एक समिति का गठन किया और वो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट जो है या फैक्ट फाइंडिंग समिति जो है वो उसका साथ सरकार नहीं दे रही। नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट की समिति थी, इसे सरकार को पूरा सहयोग देना चाहिए था, मगर सरकार ने सहयोग ही नहीं दिया। आपने इस देश के लोकतंत्र का मजाक बनाकर रख दिया है और उसके अलावा कुछ नहीं। दुनिया में ऐसा कोई भी देश नहीं है जहां इसकी जांच हुई और वहां की सरकारों ने इसका साथ नहीं दिया। अब तक तो मोदी सरकार ने यह भी नहीं कहा है कि हमने पेगासस का इस्तेमाल नहीं किया। जी हां, कायदे से मोदी सरकार को यह कहना चाहिए था, अगर उनका दामन पाक साफ था, कि हमने पेगासस का इस्तेमाल नहीं किया। ऐसा कहा भी नहीं मोदी सरकार ने अब तक। वो लोग सिर्फ बात को इधर उधर घुमा रहे थे और उसके अलावा कुछ नहीं। कितने शर्म की बात है ना। मगर यह बेशर्मी आपको हर तरफ दिखाई देती है दोस्तों, क्योंकि मीडिया इस सरकार को कटघरे में नहीं रखता। मीडिया का एक बहुत बड़ा तबका इस बात को लेकर जश्न मना रहा था कि इस बात के कोई प्रमाण नहीं है कि उन फोन्स के अंदर पेगासस जो है वो इंस्टॉल किया गया था, Pegasus Spyware इंस्टॉल किया गया था। ये लोग फैसले को ध्यान से पढ़ते भी नहीं हैं। कायदे से इस एक पंक्ति को, ये एक पंक्ति काफी थी सरकार को कटघरे में रखने के लिए कि सरकार सुप्रीम कोर्ट की समिति को अपना सहयोग नहीं दे रही है, मगर इस एक पंक्ति को लेकर सबने अपनी आंखें मूंद ली हैं। आज सुप्रीम कोर्ट के सामने दोस्तों दूसरा केस था और वो था Bilkis Bano का। वो औरत जिसने 2002 में नर्क का सामना किया, जब उसकी 3 साल की बच्ची को उसके आंखों के सामने राक्षसों और दरिंदों ने मौत की घाट उतार दिया था।
वो गर्भवती थी, गिड़गिड़ाती रही, मगर बावजूद उसके 11 लोगों ने उसके साथ दुष्कर्म किया। उसके परिवार के सात सदस्यों को मौत के घाट उतार दिया और 20 साल बाद उसके तमाम गुनाहगारों को Gujarat की भाजपा सरकार ने अपने एकाधिकार का इस्तेमाल करके उसे रिहा कर दिया। जिस समिति ने रिहा किया, उस समिति के अंदर जो सदस्य थे वो भारतीय जनता पार्टी के हितैषी थे। जब वो 11 लोग बाहर आए तो उनका स्वागत हुआ, उनका, उनके पांव पड़े गए, उन्हें मिठाई खिलाई गई। और मुझे ताज्जुब नहीं होगा कि साल के अंत में जो Gujarat चुनाव होने वाले हैं, किसी को टिकट भी दे दिया जाए, मुझे बिल्कुल भी हैरत नहीं होगी। आज जब यह मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने आया, तब सुप्रीम कोर्ट ने Gujarat सरकार को तलब किया है और उन्हें इस मामले में अपना जवाब दायर करने के लिए कहा गया है और अगली कार्रवाई जो है वो दो हफ्तों के अंदर होगी। मुझे खुशी है इस बात की कि महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जो हैं वो ये कह रहे हैं कि Bilkis Bano के गुनहगारों को जो सम्मानित किया गया, ऐसा नहीं किया जाना चाहिए था। देवेंद्र फडणवीस आरएसएस की पृष्ठभूमि से आते हैं, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और भारतीय जनता पार्टी के एक नेता हैं। मैं उनके इस बयान का स्वागत करता हूं दोस्तों, मगर मैं कुछ और पूछना चाहता हूं। जब देवेंद्र फडणवीस इस बात पर अपनी राय रख सकते थे, तब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस मुद्दे पर अपनी राय व्यक्त करने से कौन रोक रहा है? कौन रोक रहा है मोदी जी आपको? क्योंकि मामला तो आपके Gujarat का है ना। मामला उस वक्त का है जब आप Gujarat के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। मामला उस वक्त का है जब Gujarat में यह सब कुछ चल रहा था और नीरो बंसी बजा रहा था। उस वक्त का यह मामला है ना। आपकी खामोशी बहुत डिस्टर्बिंग है, आपकी खामोशी बहुत विचलित करती है। और ऐसे में अगर राष्ट्रीय महिला आयोग खामोश है तो मुझे हैरत नहीं होती। ऐसे में अगर महिला और बाल विकास कल्याण मंत्री स्मृति ईरानी खामोश हैं तब भी मुझे थोड़ी सी भी हैरत नहीं होती, क्योंकि स्मृति ईरानी तो महिला सम्मान से जुड़े तमाम मुद्दों पर खामोश रहती हैं। जी हां, चाहे हाथरस हो, चाहे उन्नाव हो, इन तमाम मुद्दों पर स्मृति ईरानी जी खामोशी बनाए रखती हैं। वो तभी कुछ बोलती हैं जब उन्हें राहुल गांधी पर हमला बोलना होता है। मानो सरकार के अंदर राहुल गांधी पर निशाना साधने के लिए स्मृति ईरानी को बाकायदा एक चेहरे के तौर पर उनका वजूद बनाया गया है और वही जो है राहुल गांधी पर हमला बोलती रहती हैं, मगर Bilkis Bano पर वो पूरी तरह से खामोश रहती हैं।
मगर मैंने उम्मीद की थी कि प्रधानमंत्री आज नहीं तो कल कुछ ना कुछ इस बात पर कहेंगे। मैंने यह भी उम्मीद की थी कि हो सकता है कि इस मुद्दे को लेकर, जो ये मुद्दा इतना विभत्स है, इतना दिल दहलाने वाला मुद्दा है, प्रधानमंत्री सामने आएंगे और अपनी राय व्यक्त करेंगे, एक ट्वीट कर देंगे, मन की बात में इसका जिक्र करेंगे। मगर शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस बात का डर लग रहा है कि अगर मैं कुछ कह दूंगा तो साल के अंत में जो Gujarat के चुनाव हो रहे हैं उसमें BJP को नुकसान पहुंचेगा। प्रधानमंत्री, मैं आपसे कुछ और कहना चाहता हूं। यह मुद्दा वोट का नहीं है, यह मुद्दा हिंदू मुस्लिम का भी नहीं है, यह मुद्दा इंसानियत का है। और इंसानियत के इस मुद्दे पर आप खामोश रहकर यह प्रमाणित कर रहे हैं कि आपके लिए इंसानियत से बड़ी राजनीति है। और उससे बड़ा सवाल उस जनता से है, क्योंकि अगर BJP को यह लगता है कि बलात्कारियों का साथ देकर, बलात्कारियों के पक्ष में अपनी बात कहकर उन्हें वोट्स मिल सकते हैं, तो यह तो करारा तमाचा है इस देश की जनता की इंसानियत पर, उनकी अपनी सोच पर कि BJP को लगता है कि यह सब करने के बावजूद वो आपका वोट हासिल कर सकते हैं। मगर BJP ने इससे पहले भी किया है। कठुआ भूल गए आप? क्या हुआ था कठुआ में? एक आठ साल की मासूम के साथ दुष्कर्म और फिर उसके बाद हत्या होती है। और फिर ये दो भारतीय जनता पार्टी के नेता और मंत्री दुष्कर्म करने वाले लोगों के पक्ष में रैली निकालते हैं। ऐसी ढेरों मिसालें हैं दोस्तों, जहां महिला सम्मान पर भारतीय जनता पार्टी ने खुलेआम राजनीति की है और वो बचकर निकल गए हैं। जनता ने उन्हें बचने का रास्ता दिया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास जो ताकत है उस ताकत के सामने तमाम चीजें बौनी हो जाती हैं। और वो ताकत क्या है? उसके पास धर्म के आधार पर लोगों को भ्रमित करने का उसे हुनर आता है। वो हुनर किसी के पास नहीं है। उसके पास प्रचार तंत्र है जो हत्या को भी जायज ठहराएगा, जो नैतिक तौर पर एक शर्मनाक कदम को भी जायज ठहराएगा। उनके पास वो मास प्रोपेगेंडा है जिसके जरिए लोगों के जहन को ब्रेन वॉश किया जा सकता है, लोगों को ब्रेन वॉश किया जा सकता है। जब आपके पास ये दोहरे हथियार हों तो जाहिर सी बात है आपको किस बात का डर है, क्योंकि आपको तो कटघरे में ही नहीं रखा जा रहा है। हालांकि आज सुप्रीम कोर्ट में prevention of money laundering act को लेकर भी एक अहम फैसला आया है, जिसमें पिछली बार प्रवर्तन निदेशालय के पक्ष में, उनके बेजा ताकतों के पक्ष में जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था, सुप्रीम कोर्ट अब उस पर पुनर्विचार कर रही है। मैंने उसकी आपके सामने बहुत ज्यादा चर्चा नहीं की। क्यों नहीं की? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के सामने आज जो दो बाकी मुद्दे थे, चाहे Bilkis Bano हो या pegasus, वो कहीं ना कहीं एक करारी टिप्पणी है मौजूदा भारतीय जनता पार्टी सरकार पर।
कि राजनीति के सामने और अपनी बात रखने के चक्कर में किस तरह से नैतिकता और इंसानियत को रौंधा जा सकता है। चाहे पेगासस मामला हो या Bilkis Bano मामला, दोनों ने इस बात को प्रमाणित किया है। बोल के लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। Abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।